हेलो दोस्तों, studyeverytime चैनल पर आपका स्वागत है। मैं निखिल आपका स्वागत अभिनंदन करता हूं studyeverytime चैनल पर। मैं यूपी police 49,568 भर्ती को लेकर फाइनल कट ऑफ ये हो गई। एक लाख छात्रों को पास करने के बाद भर्ती बोर्ड कितनी कट ऑफ लगाएगा, ये काफ़ी बच्चों के मन में सवाल थे और मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे थे सर कि कट ऑफ हमारी कितने जाने वाली है और कितनी रहेगी। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको मिल सके, क्योंकि studyeverytime चैनल पल पल की आपको अपडेट देता रहता है। क्योंकि दोस्तों वीडियो को लाइक किया करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर क्या करा करें दोस्तों, तो मुझे खुशी है। आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने कल वीडियो में टारगेट 200 का रखा था, आपने वो पूरा कर दिया दोस्तों। आज मैं इस वीडियो में आपके लिए साढ़े तीन सौ का टारगेट रखता हूँ लाइक का, और आप इस टारगेट को भी पूरा करेंगे मैं आशा करता हूं, क्योंकि आपको वीडियो पसंद आ रही हैं। हम आपके लिए वीडियो पल पल की बनाते रहते हैं दोस्तों। तो मैं आज यूपी police उनचास हज़ार उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कट ऑफ को लेकर के वीडियो बना रहा हूं। एक लाख छात्रों को पास करने के बाद काफ़ी बच्चों के मेरे पास कमेंट आ रहे हैं, सर हमें बताइए एक लाख छात्रों पास करने के बाद कमेंट मेरिट कितनी हाई जाएगी या कितनी लो जाएगी। तो मैं इसी पर आप चर्चा करूंगा दोस्तों। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत किया करें दोस्तों, क्योंकि स्किप कर दिया तो आपका कोई भी बिंदु महत्वपूर्ण छूट सकता है, क्योंकि वीडियो को पूरा दिखा करें दोस्तों और फिर उसके बाद कमेंट किया करें, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। यूपी police उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ फाइनल कट ऑफ ये होगी। एक लाख छात्रों को पास करने के बाद भर्ती बोर्ड कितनी मेरिट लगाएगा या फिर छात्रों को और बुलाएगा, सौ परसेंट और सत्य के सटीकता के साथ studyeverytime चैनल पर आपको मिलेगी, क्योंकि आप यहाँ पर सत्य के साथ ही न्यूज़ दी जा सकती है, कोई भी फेक न्यूज़ नहीं दी जा सकती, क्योंकि ये चैनल आपके लिए पल पल की अपडेट लाता रहता है। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें, वीडियो को लास्ट तक देखा करें और चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना दोस्तों। और दोस्तों हैप्पी नवरात्रि, आपके लिए नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों, क्योंकि नवरात्रि शुरू हो शुरू हो चुके हैं और आप अपनी मनोकामना करिए। ज़िंदगी की हर तमन्ना हो पूरी, कोई भी आरज़ू ना रहे अधूरी। करते हैं हाथ जोड़कर माँ दुर्गा से विनती, आपकी हर मनोकामना हो पूरी। तो studyeverytime चैनल आपके लिए मनोकामना करता है कि आप जल्दी से जल्दी सिलेक्शन पा लें, क्योंकि आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती को लेकर के। तो नवरात्रि शुरू हो चुकी है। studyeverytime परिवार की ओर से आपके लिए बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद दोस्तों, क्योंकि वीडियो के साथ आप लास्ट तक बना रहें, क्योंकि इस वीडियो बहुत ही खास होने वाला है।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए, काफ़ी बच्चे कह रहे थे सर इस बार भी मेरिट 225 के समथिंग जाएगी, 210 के समथिंग जाएगी। काफ़ी बच्चे मुझे कमेंट कर रहे थे। मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि इस बार मेरिट आपकी बहुत ही उम्मीद से भी ज़्यादा कम जाने वाली है, क्योंकि इसके बहुत बड़े कारण हैं, वो हम इस वीडियो में आपके लिए बताएंगे। तो देखते हैं यहाँ पर जो जनरल की जो मेरिट गई थी पिछली बार इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली जो भर्ती हुई थी 2018 के अंदर, उसकी मेरिट 225 गई, तो वो किस प्रकार गई थी आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे सबसे बड़ा नॉर्मलाइजेशन का डिफेक्ट पड़ा था, वो भी तीस से पचास नंबर का उसमें नॉर्मलाइजेशन हुआ था। किसी बच्चों को तीस नंबर मिले थे, किसी को बीस मिले थे और किसी को पच्चीस नंबर मिले थे और किसी को अट्ठाईस मिले थे, किसी को सत्ताईस नंबर मिले थे, किसी को पैंतीस, किसी को चालीस, किसी को पैंतालीस, किसी को पचास। तो यहाँ पर मैं सभी का औसत एवरेज निकाल लेता हूँ और औसत एवरेज निकाल करके मैं सभी में से आप चालीस नंबर यहाँ पर घटा दीजिए और तब अपनी मेरिट चालीस से पैंतालीस नंबर घटा के देखना, तब देख लीजिए कि आपकी पिछली बार भी मेरिट कितनी रुकी थी और कहाँ पर रुकी थी। तो दोस्तों आप यहाँ से चालीस पैंतालीस नंबर घटा लेंगे तो आपके कम से कम जनरल में एक सौ अस्सी नंबर यानी नब्बे क्वेश्चन पर आपकी मेरिट पिछली बार रुकी थी। वो भी उस बार पेपर आपका बहुत ही इजी था और पेपर 18 जून को पेपर हुआ था, 18 और 19 जून को पेपर हुआ था 2018 में। उसके बाद पेपर कैंसिल हो गया था। पेपर कैंसिल होने के बाद चार महीने का समय दिया गया। चार महीने के समय देने के बाद 25 और 26 अक्टूबर को पेपर दोबारा से हुआ, मगर उसमें उन बच्चों को नॉर्मलाइजेशन नहीं मिल पाया। किसी को पाँच नंबर, किसी को सात नंबर, किसी को आठ नंबर, जहाँ तक कि वो बच्चे पॉइंटों से रह गए। किसी का एक पॉइंट था, किसी का दो पॉइंट था, तो बच्चे वहाँ पर पॉइंटों से रह गए थे। तो इस बार दोस्तों उन बच्चों को वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन मिला था जिनको अठारह और उन्नीस शिफ्ट वालों को ही सबसे ज़्यादा इसमें नॉर्मलाइजेशन मिला था, तीस से पैंतालीस पचास नंबर का। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जनरल की मेरिट गई थी वो दो सौ पच्चीस नहीं गई थी, वो सबसे बड़ा नॉर्मलाइजेशन का इसमें डिफेक्ट था। अब देखते हैं ओबीसी की बात, ओबीसी में भी दो सौ सोलह यानी आप देख लीजिए दो सौ सोलह यहाँ पर भी गई थी। दो सौ सोलह में से अगर आप चालीस नंबर घटा देंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कम से कम मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि सबसे मेरिट कम गई थी। आप यहाँ से सभी में से कम से कम चालीस चालीस नंबर एवरेज औसत निकाल करके यहाँ से आप घटा सकते हैं। तो इस प्रकार देख सकते हैं आपकी जो मेरिट गई थी वो ओबीसी की एक सौ छिहत्तर पर गई थी। अब यहाँ पर देख देख सकते हैं जो एक सौ छिहत्तर पर मेरिट गई थी, यहाँ पर क्वेश्चन आपके कितने बन रहे हैं, यहाँ पर भी आप सोचने वाली बात गौर से करिए, यहाँ पर आपके क्वेश्चन कम से कम अट्ठासी बन रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जब पिछली बार इतना पेपर सरल था और पेपर कैंसिल हुआ था तब आपकी मेरिट एक सौ छिहत्तर बनी थी। चालीस चालीस नंबर घटाने के बाद आप बिल्कुल यहाँ पर देख सकते हैं और समझ भी सकते हैं और इस बार मेरिट आपकी कितनी लो जाने वाली है वो भी हम बताएंगे।
अनुसूचित जाति की बात करते हैं, यहाँ पर भी एक सौ सतासी गई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन हुआ है। नॉर्मलाइजेशन कितना तगड़ा नॉर्मलाइजेशन था उस भर्ती के अंदर, क्योंकि बैक टू बैक बाई भर्ती आई थी। पहले इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली भर्ती चल रही, उसके बाद उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती आई थी और उसमें काफ़ी भर्ती और भी आई थी, जैसे R P F, A L P technician, S S C G D, group D एक लाख, वो काफ़ी भर्ती इसमें आई थी दोस्तों। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर सभी में से चालीस नंबर माइनस कर दिए जाएं तो दोस्तों कम से कम आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी आपके लिए मेरिट हाई गई थी। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी में से चालीस चालीस नंबर का डिफरेंस कर दें तो आपकी मेरिट यहाँ पर कितनी लो गई थी। मेरिट कोई भी हाई नहीं गई थी, आप ये दिमाग से निकाल लें, क्योंकि सबसे बड़ा नॉर्मलाइजेशन का यहाँ पर डिफेक्ट था। अब बात करते हैं अनुसूचित जनजाति की, एसटी की। यहाँ पर मेरिट एक सौ तिरपन गई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी अगर आप तीस चालीस नंबर अगर डिक्रीज कर देते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी मेरिट कितनी गई थी, वो भी एक सौ बीस, यानी मान लीजिए चालीस नंबर घटा देंगे इसमें से एक सौ तेरह, चलो तीस मान लीजिए, एक सौ बीस एक सौ तेईस के समथिंग यहाँ पर मेरिट गई थी। अब बात करते हैं हम फीमेल कैटेगरी की। फीमेल कैटेगरी की जो सभी की ऑल सभी कैटेगरी दो सौ पर मेरिट लगी थी, वो भी पहली फर्स्ट मेरिट। उसमें भी आप कम से कम सभी को नॉर्मलाइजेशन समान मिला था, किसी को कम मिला, किसी को ज़्यादा मिला, किसी को चालीस मिले, किसी को पैंतीस मिले, किसी को तीस मिले, अट्ठाईस भी मिले। तो सभी में से आप औसत एवरेज निकाल लो तो यहाँ पर मैं घटा देता हूँ, पैंतीस नंबर मान लीजिए आप। अगर आप यहाँ पर पैंतीस नंबर घटा दें तो आपकी जो मेरिट गई थी वो एक सौ पैंसठ नंबर पर रुकी थी फर्स्ट मेरिट। यहाँ पर यह नॉर्मलाइजेशन इसमें ऐड हुआ था, तो आप देख सकते हैं कि एक सौ पैंसठ नंबर पर आपकी पिछली बार मेरिट गई थी, वो भी इसमें नॉर्मलाइजेशन ऐड हुए थे, तब आपकी दो सौ मेरिट फर्स्ट लगी थी। अब बात करते हैं हम सेकंड मेरिट की। जो आपकी सेकंड मेरिट गई थी वो एक सौ अस्सी पर गई थी और यहाँ पर भी आप नॉर्मलाइजेशन, ये नॉर्मलाइजेशन होकर के ही यहाँ पर मेरिट बनी थी। सेकंड वाले भी यहाँ पर आप तीस, तीस नंबर कम से कम मान लीजिए नॉर्मलाइजेशन में सभी कैटेगरीज में घटा दीजिए तो कम से कम आपके जो क्वेश्चन बने थे वो यहाँ पर देख सकते हैं आपकी मेरिट जो गई थी वो डेढ़ सौ नंबर पर मेरिट गई थी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस बार जब पेपर उस बार बहुत ज़्यादा कठिन सरल था, इजी पेपर था, दो बार कैंसिल हुआ था, तो आप इस बार देख सकते हैं कि आपकी मेरिट कहाँ पर रुकने वाली है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तो दोस्तों हम इसी वीडियो में आपके लिए बताएंगे। अब बात करें स्वतंत्रता सेनानी आश्रित की साठ नंबर पर यह गई थी मेरिट नॉर्मलाइजेशन, भूतपूर्व सैनिक सड़सठ और महिला केवल आरक्षी नागरिक पुलिस यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ निन्यानवे पॉइंट पचास हज़ार यहाँ पर देख सकते हैं, एक सौ निन्यानवे पॉइंट पाँच आप देख सकते हैं होमगार्ड यानी साठ नंबर पर। तो दोस्तों आपने देख लिया और समझ लिया होगा, मैं आशा करता हूँ आपने समझ लिया होगा गौर से, क्योंकि studyeverytime चैनल आपको पल पल की अपडेट देता है और हर एक क्वेश्चन का सवाल और विद एक्सप्लेन के साथ करता है। दोस्तों आपको लगता है कि studyeverytime एक चैनल हेल्पफुल है जो सत्य और सटीकता के साथ जानकारी देता है, तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करें।
और कमेंट किया करें वीडियो देखने का, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आप वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को लास्ट तक देखा करें दोस्तों। तो अब हम दिखाते हैं एक लाख स्टूडेंट्स को पास करने के बाद जो आपकी कट ऑफ रहेगी वो इतनी रहेगी, क्योंकि मेल की जो कट ऑफ रहेगी जनरल में एक जनरल में चौरासी क्वेश्चन, यहाँ पर आप प्लस माइनस दो भी कर सकते हैं। प्लस माइनस अगर आप यहाँ पर दो कर लें तो आपकी मेरिट चौरासी क्वेश्चन से लेकर के छियासी क्वेश्चन या बयासी क्वेश्चन पर ही रुकने वाली है। इसमें कम से कम आपको नॉर्मलाइजेशन बीस से तीस नंबर का आपको नॉर्मलाइजेशन पक्का हंड्रेड परसेंट मिलेगा, क्योंकि इस बार पेपर काफ़ी टफ था, पेपर इजी नहीं था और ना ही पेपर कोई कैंसिल हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बीस से तीस नंबर मिलने वाले हैं और उन्हीं बच्चों के एडमिट कार्ड आ रहे हैं, आप देख लीजिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा कारण हो तक हो सकता है। दोस्तों मेरिट आपकी इससे भी कम जा सकती है, क्योंकि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं भर्ती बोर्ड यहाँ पर एक लाख छात्रों को बुला रहा है, यानी दो गुना छात्रों को बुला रहा है। दोस्तों हमने यहाँ पर अनुमान लगाया था कि भर्ती बोर्ड पिचहत्तर हज़ार स्टूडेंटों को बुलाएगा, मगर यहाँ पर दो लाख यानी एक लाख बच्चों को बुला रहा है, यानी दो गुना भर्ती से दो गुना बच्चों को बुला रहा है इस बार भर्ती बोर्ड। तो आप देख सकते हैं कि मेरिट इससे भी उम्मीद से भी ज़्यादा कम जा सकती है। जिन बच्चों के एडमिट कार्ड खुले वो आप देख सकते हैं, हमने वीडियो चैनल पर अपलोड अपलोड कर दी है दोस्तों। और भी हम आपको बताते हैं, अगर ओबीसी के अंदर इक्यासी क्वेश्चन सही है, यहाँ पर भी प्लस माइनस दो कर लें तो भी आपका इस बार सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है लगने से उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती में। अगर एससी कैटेगरी में सतहत्तर क्वेश्चन अगर आपके बन रहे हैं, प्लस माइनस यहाँ पर भी दो कर लें तो भी आपका नॉर्मलाइजेशन के अंदर नंबर आ सकता है। और एसटी की बात करते हैं, अगर एसटी के अंदर बहत्तर क्वेश्चन सही हैं, प्लस माइनस यहाँ पर भी दो कर लें तो भी आपका इस बार सिलेक्शन से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि आपको इसमें नॉर्मलाइजेशन नंबर मिलेंगे। चाहे नॉर्मलाइजेशन आपको बीस से कम से कम तीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन इस बार देखने को मिलेगा। इस बार studyeverytime सबूत के साथ कहता है और दावे के साथ कहता है कि आपको नंबर इसमें ज़रूर मिलेंगे। अब बात करते हैं फीमेल कैटेगरी की। अगर फीमेल कैटेगरी के अंदर सड़सठ क्वेश्चन सही है, यहाँ पर आप प्लस माइनस यहाँ पर दो कर लें तो भी आपका सिलेक्शन इस बार भर्ती से कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि इस बार बीस से तीस नंबर का नॉर्मलाइजेशन आपको देखने को मिलेगा और समय आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अगर बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की, अगर ओबीसी कैटेगरी में पैंसठ क्वेश्चन सही बन रहे हैं तो अभी से अपने आप रनिंग की स्टार्ट रनिंग की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि इस बार आपको समय बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है।
अब बात करते हैं एससी कैटेगरी की। अगर एससी कैटेगरी के अंदर तिरसठ क्वेश्चन सही हैं तो वो भी अपना नंबर समझ लें, क्योंकि इसमें प्लस माइनस आप दो कर लें, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का सबसे बड़ा रोल होगा और इस बार दो से तीन मिनट कम से कम लगने वाली हैं। आप इस बात को पक्का कन्फर्म नोट कर लें, क्योंकि studyeverytime चैनल आपको सत्य और सटीक जानकारी देता है। अब बात करते हैं एसटी कैटेगरी की। अगर एसटी कैटेगरी में अगर साठ क्वेश्चन सही हैं तो वो भी अपना नंबर समझें और अभी से रनिंग की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि मुझे काफ़ी सुनने में आ रहा है कि बच्चे यहाँ पर रनिंग नहीं कर रहे हैं, वो ही बच्चे पछताएंगे जो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस वाली भर्ती में पछताए थे, आज वो बैठे हैं। दोस्तों आप रनिंग की तैयारी करना शुरू कर दें, क्योंकि आपके अगर इतने नंबर बढ़ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं और कम से कम दो से तीन मिनट लगने वाली हैं। इस बार भर्ती बोर्ड इससे उम्मीद से भी कम जाने वाली मेरिट है। दोस्तों हमने इस वीडियो के माध्यम से आपको समझा दिया कौन-कौन दोस्त, कौन-कौन स्टूडेंट छात्र रनिंग करना शुरू कर रहे हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि इस बार आपके लिए सुनहरा मौका है। आपको वीडियो पसंद आई होगी, मैं आशा करता हूं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। हम आपके लिए ही पल पल की अपडेट लाते रहते हैं दोस्तों। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करा करें और वीडियो को लाइक करा करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो में साढ़े तीन सौ का टारगेट रखा है, आपने पिछली बार वीडियो में हमें दो सौ का टारगेट पूरा किया था, तो उन बच्चों को धन्यवाद। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। अगर इतने क्वेश्चन अगर नंबर बन रहे हैं तो दोस्तों अपना इस बार नंबर पक्का समझ लें, किसी की बातों में न आएँ। जिन बच्चों के एडमिट कार्ड कम से कम अस्सी क्वेश्चन से लेकर के या सतहत्तर क्वेश्चन से लेकर के या पचहत्तर क्वेश्चन लेकर के सभी शिफ्टों में एडमिट कार्ड खुल रहे थे, वो चिंता न करेंगे, एडमिट कार्ड उनके पक्के वापस दोबारा आएंगे, क्योंकि इस बार उम्मीद से भी ज़्यादा मेरिट कम जाने वाली है। भर्ती बोर्ड ने सोचा हुआ नॉर्मलाइजेशन लगा करके कि एक हज़ार या दस हज़ार से शुरू थे, उन्हीं बच्चों के एडमिट कार्ड यहाँ पर आए थे। मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। और जिन बच्चों के सौ या दस से एडमिट कार्ड शुरू थे, उन बच्चों के यहाँ पर कोई भी डाटा लीक नहीं हुआ था, उन्हीं बच्चों का यहाँ पर डाटा लीक हुआ था। भर्ती बोर्ड बहुत जल्दी उन पर काम कर रहा है और आपकी डेट चेंज होकर के आएगी। तो दोस्तों आज से कौन-कौन रनिंग स्टार्ट कर रहा है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि समय आपके लिए बहुत कम बचा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching all dear.